रायपुर लोकसभा सांसद सुनील सोनी ने लोकसभा में छत्तीसगढ़ में प्रधानमंत्री आवास योजना की स्थिति पर चर्चा करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहते हैं कि देश में सभी को पक्के मकान में रहने का हक मिले। इसी भावना से उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत की है। लेकिन छत्तीसगढ़ में बीते तीन वर्षों से प्रधानमंत्री आवास निर्माण में बाधा आ रही है। राज्य सरकार ने तीन वर्षों में कोई मकान स्वीकृत नहीं किया है।
प्रधानमंत्री जी को सहृदय धन्यवाद प्रेषित करता हूँ कि उनकी इच्छा के अनुरूप आज करोड़ों देशवासी अपने स्वयं के मकान में निवासरत है। मैं माननीय विभागीय मंत्री जी का छत्तीसगढ़ राज्य के प्रधानमंत्री आवास की वर्तमान स्थिति की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। छत्तीसगढ़ राज्य में नए प्रधानमंत्री आवास की स्वीकृति विगत तीन वर्षों से नहीं दी जा रही है। इससे ग्रामीण अंचल में नवीन मकान का निर्माण नहीं हो पा रहा है। इसके अतिरिक्त पूर्व में स्वीकृत आवास की द्वितीय, तृतीय किस्त की राशि समय पर जारी नहीं करने के कारण से हजारों लोगों के मकान अधूरे पड़े हैं तथा वे बेघर हो गए हैं। अतः मेरा माननीय विभागीय मंत्री जी से आग्रह है कि इसे इस संबंध में छत्तीसगढ़ राज्य में इस परियोजना से जुड़े अधिकारियों की समीक्षा करेंगे, जिससे कि पात्र लोगों को उनको पक्का मकान की सुविधा प्राप्त हो सके।
गौरतलब है कि प्रधानमंत्री आवास योजना का उद्देश्य भारत में जितने भी लोगों के पास घर नहीं है या जो लोग झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं या फिर जिनके पास कच्चा घर है, उन्हें पक्के मकान उपलब्ध कराना है।